नंबर 34 और 33 की प्रिपरेशन करनी है हमने, और कोर्स हमारा cs402 है। इसमें दो तीन टॉपिक्स हम पढ़ेंगे, ठीक है, और बहुत डिटेल से पढ़ेंगे ताकि हमें बहुत अच्छी सी समझ आए और किसी किस्म का प्रॉब्लम ना हो हमें, ठीक है। तो सब्र से जो है लेक्चर को सुनिए। मोस्टली स्टूडेंट्स जो हैं वो कहते हैं लेंथी है और छोटे से छोटी वीडियोस जो है ना टाइम की वो देखना पसंद करते हैं, तो उसमें आप सिर्फ समझ ही सकते हैं चीज़ों को, लेकिन जब आप अटैम्प्ट करते हैं तब आपको बिल्कुल उसकी समझ नहीं आती, ठीक है। तो इससे अच्छा है कि आप जो है वो फोकस करके सिर्फ अपने लेक्चर पे ध्यान दें, डज not matter कि वो शॉर्ट है या लॉन्ग है, ठीक है, चीज़ों की समझ आनी चाहिए बस। अच्छा जी, सबसे पहले हमने क्वेश्चन देखना है जो हमने पीछे वाला लेक्चर दिया था ना मैंने आपको, उसमें हमने सी एफ जी के बारे में पढ़ा था। तो अब हमने उसकी एक एग्जांपल लाजमी करनी है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, ये 5 मार्क्स की आ सकती है आपको। देखें क्वेश्चन है हमारे पास, generate 3 strings from the following C G C F G. C F G का आपको मैं चीज़ें बार बार आपको रिपीट करवाती रहती हूँ ताकि आपके माइंड में सेट हो जाए कि कौन सा किस चीज़ का क्या स्टैंड है। तो सी एफ जी आपको पता है कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर को कहते हैं। अब उन्होंने ये क्वेश्चन के साथ ये ग्रामर दी हुई है, समझ लें कि यहाँ तक आपको ये क्वेश्चन आएगा। ये उन्होंने ग्रामर दी हुई है, ये उन्होंने क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन में क्या पूछा है, 3 स्ट्रिंग्स जनरेट करने हैं आपने इस सी एफ जी के अंदर से। तो हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे? तो सॉल्व करने से पहले मैं आपको बताती हूँ कि जब हमें कोई चीज़ की ग्रामर दी होती है ना, तो हमने उसको डेरिवेशन में चेंज करना होता है, यानी हमने उसको ड्राइव करके स्ट्रिंग्स बनाने होते हैं। तो बेसिकली डेरिवेशन किसको कहते हैं, ये देखें, derivation the process of generating strings from a grammar by using production rules. हमने कुछ प्रोडक्शन रूल्स पढ़े थे, है ना, तो उन रूल्स को फॉलो करते हुए हमने ये जो हमें ग्रामर दी हुई होती है वहाँ से स्ट्रिंग जनरेट करने होते हैं, इसको हम कहते हैं डेरिवेशन। अगर आपको एमसीक्यूज़ में पूरी डेफिनेशन दे दी जाए और आगे से पूछा जाए इज कॉल्ड, तो आपको पता होना चाहिए कि ये डेरिवेशन की डेफिनेशन है। या आपसे वैसे ही डेफिनेशन 2 मार्क्स की पूछ ले कि डेरिवेशन क्या होती है, आपको पता होना चाहिए कि जब हम ग्रामर को इस्तेमाल करते हुए स्ट्रिंग्स को जनरेट करते हैं प्रोडक्शन रूल्स को फॉलो करते हुए, तो वो क्या कहलाता है, डेरिवेशन। तो अब सबसे पहले आप देखें ये S is equal to B S B ये हमें दिया हुआ है, तो हमने S is equal to B S B लिख लिया। यहाँ पे एरोज के निशान आने थे जैसे कि हमारे नोट्स में होते हैं, लेकिन वो मैंने नहीं लगाए बिकॉज ये आ, हम बड़े हैं, मतलब आप लोग तो आपको अंडर, इतनी तो अंडरस्टैंडिंग है ना कि, कि कुछ चीज़ें अगर नहीं भी लगाई जाएँ तो हमने उनको किस तरह से यूज़ करना है। अब देखें आप, ये आप देखें बी एस बी, तो सबसे पहले हमने क्या करना है, एस जो है यानी स्टार्ट here, एस की वैल्यू हमारे पास यहाँ पूरे में क्या है, एक तो एस की वैल्यू ये थी जो हमने ऑलरेडी एज एन क्वेश्चन ले लिया, एक एस की वैल्यू वाई है, तो ऑब्वियसली अब हमें वाई ही पुट करनी पड़ेगी, तो मैंने एस की जगह वाई पुट कर दिया, ठीक है। तो ये डेरिवेशन इसकी हो गई। फिर देखें बी वाई बी बन गया हमारे पास, बी और बी, इसकी वैल्यू तो हमने पुट करनी नहीं है क्योंकि यहाँ पे हमारे पास कोई भी बी तो है ही नहीं, ठीक है। तो अब हम वाई की वैल्यू पुट करेंगे, वाई की वैल्यू हमारे पास हमें पता है एक्स है, तो मैंने ये एक्स यहाँ पे पुट कर दिया, फिर बी एक्स बी बन गया। फिर आप देखें इस एक्स की वैल्यू हमारे पास और कौन सी है, एक्स की दो वैल्यू है, एक तो ये है x is equal to A X A और दूसरी एक्स की वैल्यू है बी, ठीक हो गया। अब आप पे डिपेंड करता है कि आपने इसकी वैल्यू कौन सी पुट करनी है, ठीक हो गया। उन्होंने कहा है कि आपने थ्री स्ट्रिंग्स जनरेट करने हैं, ठीक है, ये देखें थ्री स्ट्रिंग्स जनरेट करने हैं, जबकि यहाँ पे आपके पास अगर आप अभी से बी यहाँ पे लिख देंगे ना इसकी जगह पे, तो वो आपके पास क्या आएगा, बी ट्रिपल बी आ जाएगा, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि हम सबसे पहले जो है ना बिग वाली वैल्यू जो है वो पुट कर देते हैं, मैंने कर दी एक्स की जगह बिग वाली वैल्यू यानी ए एक्स ए और साइड्स पे बी वही वाला आ रहा है। कलर मैंने इसलिए किया इनको ब्लैक ताकि आपको पता चले कि मैंने कौन सी वैल्यू पुट की है। फिर आप देखें फिर एक्स की जगह हम दूसरी बी की वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है, वो कर दी तो हमारे पास क्या आया, बी ए बी ए बी। तो अब आप देखें तो इस तरीके से हमारे पास ये तीन स्ट्रिंग्स जो हैं वो जनरेट हो गए हैं, ठीक है। तो अब हमने क्या करना है, पहले हमने ली थी एस की एक वैल्यू, अब हमने एस की दूसरी वैल्यू चेक करनी है। देखें एस का मतलब होता है स्टार्ट हेयर, और ग्रामर में जहाँ जितनी भी वैल्यूज होती है ना एस की वो हमने सारी फाइंड करनी होती है। तो यहाँ पे दो है बेसिकली, तो हमने सिर्फ दो ही फाइंड करनी है। इस तरीके से हमारी ये क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट होगा और इसकी डेरिवेशन कंप्लीट होगी। तो एस की वैल्यू वाई है हमारे पास, वाई की वैल्यू हमारे पास क्या है एक्स, मैंने एक्स पुट कर दिए, देखें वाई की वैल्यू एक्स थी, मैंने एक्स पुट कर दी। फिर एक्स की वैल्यू मेरे पास दो हैं, एक ए एक्स ए और दूसरा एक्स की वैल्यू है बी। तो क्योंकि ये सिंपलेस्ट फॉर्म चलती आ रही है तो मैंने इसकी जगह बी पुट कर दिया। तो इस तरह से इस क्वेश्चन की डेरिवेशन कंप्लीट होगी। अब एक और क्वेश्चन है, ये देखें all string start and end with A. उसने ये क्वेश्चन दिया है और कहा है कि इसको ड्राइव करें, ठीक है, और क्या करें कि जिसका आंसर जो है ना स्टार्ट भी ए से होना चाहिए और एंड भी ए से होना चाहिए। तो अगर मैं इस तरीके से इसको सॉल्व करूँगी ना तो वो एंड और स्टार्ट से बी बी आ रहा है, जो कि गलत है। लेकिन अगर मैं इस तरीके से इसको फाइंड करूँगी ना, ये देखें पहले मैंने एस की वैल्यू बी एस बी ली है, फिर दूसरी एस की ए वैल्यू वाई, तो मैंने दोनों में चेक किया है। एक तो मैंने चेक किया S is equal to एस इम्प्लाइज कह सकते हैं क्योंकि इसमें एरो आना ना इक्वल नहीं कह सकते। S implies B S B मैंने चेक किया तो वो बन रहा है बी एक्स बी, जो कि हमारी कंडीशन को फुलफिल नहीं कर रहा है क्योंकि स्टार्ट ए और एंड विद ए भी होना चाहिए। फिर दूसरी तरफ मैंने एस की वैल्यू वाई ले ली, जिस तरह से ये चेक किया था ये और ये, इसी तरह जब मैंने वाई ली तो यहाँ पे मैंने पुट की थी एक्स की वैल्यू बी, ये वाली एक्स की वैल्यू बी, लेकिन अब यहाँ पे मैं पुट कर रही हूँ ए एक्स के, यानी एक्स की दूसरी वैल्यू, ताकि मेरा स्टार्ट और एंड जो है वो ए से बने। ठीक है, ये ए एक्स ए पुट कर दिया मैंने, फिर एक्स की वैल्यू मेरे पास बी पड़ी हुई है, मैंने दोबारा बी पुट कर दिया। तो ये मैटर नहीं करता कि दरमियान में क्या है, बस हमने ये एंड वाली कंडीशन पूरी करनी है कि start and end with A, तो मेरा स्टार्ट और एंड जो है वो ए से हो रहा है। तो इस तरह से मैं ये भी क्वेश्चन कर लूँगी। अगर आपको शॉर्ट में आ जाता है ना, ये वाले स्ट्रिंग्स दे दें और आपको कंडीशन दे दें कि स्टार्ट एंड एंड भी दे, तो उसने आपने इसमें इस तरह से सॉल्व करना होता है। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं एम्बिगियस या एम्बिगियस ग्रामर क्या होती है। ठीक है, सबसे पहले हमें इसकी डेफिनेशन देखनी है। इसी ग्रामर को हमने फॉलो करते हुए पिछली वाली को सॉल्व किया है। ठीक है, और डेफिनेशन देखें, a grammar which generates more than one tree from one string. ठीक है, एम्बिगियस ग्रामर इसको कहते हैं जो कि एक से ज़्यादा स्ट्रिंग्स जो है वो ट्री बनाती है। ठीक है, a grammar which generates more than one tree, उसने कहा एक या एक से ज़्यादा ट्री बनाती है फॉर वन स्ट्रिंग। अगर हमें, अगर मैं आपको क्वेश्चन दे दूं, एक स्ट्रिंग दे दूं, उसके अंदर मैं कहूं कि इसकी एम्बिगियस ग्रामर बनाएं, तो आप क्या करोगे? एम्बिगियस ग्रामर के लिए आप कहोगे कि इसके एक या एक से ज़्यादा ट्री बनेंगे, उसको हम कहते हैं एम्बिगियस ग्रामर। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, फिर मैंने आपको ये वाला क्वेश्चन दे दिया, लेट्स सपोज ये पूरी ग्रामर दे दी, ये तो इसके दोनों सोल्यूशन है ना, मैंने ये पूरी ग्रामर दे दी, ऊपर मैंने स्टेटमेंट ये दे दी, check the grammar is ambiguous or not for the string triple B. अब जब हम इसकी डेरिवेशन करेंगे इस पूरे स्ट्रिंग की, ये सॉरी पूरी ग्रामर की डेरिवेशन में अगर तुम्हारे पास ट्रिपल बी आंसर आ जाता है तो समझ लें कि ये हमारी एम्बिगियस ग्रामर है और वैलिड है, और अगर नहीं आता तो वो इनवैलिड है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एस की दो वैल्यू हैं, ठीक है, दोनों को हमने अलग अलग चेक किया, एक इसमें चेक किया और एक एस वाई में चेक किया, वैल्यूज़ पुट करते गए, इसमें भी वैल्यूज़ पुट करते गए। अब दोनों में ट्रिपल बी बन रहा है तो इसका मतलब क्या है, जिस ये वैल्यूज़ मैं आपको बार बार इसलिए नहीं कह रही कि मैंने इसकी जगह ये पुट किया ये किया, क्योंकि पीछे मैं आपको इसकी प्रैक्टिस करवा चुकी हूँ। ये पीछे वाली एग्जांपल में जिस तरह से वैल्यूज़ पुट की है ना, सेम इसी तरह इसमें भी पुट करनी है आपने। तो अब ये ट्रिपल बी बन रहा है ना, यहाँ पे ट्रिपल बी, ठीक है, तो इसका मतलब है कि हमारी जो ग्रामर है वो एम्बिगियस ग्रामर है। ठीक है, सबसे पहले तो आपने डेफिनेशन इसकी प्रिपेयर करनी है।
कि जिसके अंदर एक या एक से ज़्यादा ट्री बनाते हैं हम सिर्फ एक स्ट्रिंग के लिए, ठीक है। जब हमें एक स्ट्रिंग मिलता है उससे हम एक या एक से ज़्यादा ट्री बना लें तो वो हमारी एम्बिगियस ग्रामर होती है। एम्बिगियस ग्रामर में हमें ग्रामर दी होती है, उसकी सिर्फ हमने इस तरह से डेरिवेशन करनी है। डेरिवेशन, डेरिवेशन करना तो बहुत ईजी है, चीज़ें आपको दी होती हैं, सिर्फ वैल्यू पुट कर करके आप देखते जाओ कि स्टेटमेंट वाली कंडीशन बन रही है कि नहीं बन रही। जहाँ पे वो बन जाए तो आप कह दो कि ये वैलिड है, ठीक है। अब वही एग्जाम्पल है, वही सोल्यूशन है, सिर्फ मैंने ट्री बनाना है यहाँ पे। यहाँ पे ये देखें, ये वाली जो है ना, ये वाली सारी उठा के मैंने इसको थोड़ा सा छोटा करके आगे लिख दिया है। ये देखें, ये सारी वही है, ठीक है। वहाँ पे क्योंकि ट्री की जगह नहीं थी तो मैंने सोचा कि एक और स्लाइड ऐड कर लें, तो यहाँ पे मैंने बस सिर्फ उनको फॉलो करके डायग्राम बनाई है। तो ये हमारा टोटल एम्बिगियस ग्रामर बन जाएगी, ठीक है। सबसे पहले आप देखें इसकी बनाते हैं, ठीक है, इसका ट्री बनाते हैं। सबसे पहले स्टार्ट किससे लिया, एस से, वो मैंने एस लिख दिया। फिर बी एस बी, तो मैंने लिख दिया बी एस बी, ठीक हो गया। फिर देखें, सॉरी, ठीक है, बी एस बी हो गया। अब ये बी तो सारी जगह से नीचे की तरफ चलता ही आ रहा है, समझ लें आप। तो हमने सिर्फ लेना है बॉय एक्स को, ठीक हो गया। फिर क्या करना है, एस से बी एस बी, एस से बना लिया बी एस बी। फिर क्या हुआ, वाई और एक्स, ये मैंने लिख लिया वाई और एक्स, हो गया, इतना हो गया वाई और एक्स तक। फिर ये देखें S is equal to Y था, ठीक है, एस वाई को कह रहा है। फिर देखें बी एक्स बी, ठीक है, फिर मैंने लिख दिया बी एक्स बी, ओके। फिर क्या करना है आपने, फिर क्या किसको कर रहा है, फिर बी को, एक्स किसको कर रहा है, बी को, तो मैंने लिख दिया एक्स किसको कर रहा है, बी को। अब ये भी हाफ हाफ डायग्राम बनी है, फुल नहीं बनी, ठीक है, नहीं बल्कि फुल ही है, हाँ, बस इनकी इतनी ही डायग्राम्स बननी है। अब ये ट्रिपल बी मैंने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि ये एक बी और ये एक बी तो चलता ही आ रहा है। अगर मैं इस एक्स में से बी आगे निकाल दूँ ना यहाँ पे, बल्कि निकाल लें, निकालना चाहिए, यहाँ पे आप अगर बी लिखें, ठीक है, यहाँ पे बी लिखें और एक्स से नीचे लाइन खींच दें तो हमारी क्या कंडीशन पूरी हो गई, थ्री स्ट्रिंग्स ट्रिपल बी वाली, ठीक है। फिर वो यहाँ पे भी बी होगा एक, यहाँ पे भी बी होगा दो और यहाँ पे बी होगा तीन। इसी तरह से जब आप इसको बनाते हैं तो ये आपकी कंडीशन फुलफिल होगी ना, ट्री के अंदर बी, बी और बी, यानी कि तीन स्ट्रिंग्स जो हैं वो बी बन रही हैं, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपको एम्बिगियस ग्रामर की कोई क्वेश्चन आ जाए, उसको आपने इस तरह से ग्रामर मिली होगी, उससे आपने इस तरह से डेफिनेशन डेरिवेशन करनी है, ठीक है। डेरिवेशन करने के बाद इस तरह से आपने उसको ट्री बना लेना। ट्री बनाना तो बहुत ईजी होता है, जैसे जैसे ये आपने बनाया होता है वैसे वैसे आप ऐसे ऑनवर्ड बनाते जाएं। अब ये साथ साथ अगर इधर इधर भी बी आप बनाते जाते हैं ना, जैसे कि वाई से बी फिर वाई से बी, जैसे कि ये है वाई के साथ भी बी बी है, तो वो लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये आप स्टार्ट से ही बी ले लिया है तो उसको पता चल गया है कि आप बी जो है वो लेते आ रहे हैं, ठीक है। आगे दूसरा टॉपिक था, एक टॉपिक हमने कवर कर लिया है, दूसरा टॉपिक है टोटल लैंग्वेज ट्री क्या होता है, टोटल लैंग्वेज ट्री, ठीक है। सबसे पहले आप देखें टोटल लैंग्वेज ट्री की डेफिनेशन क्या है। Is a tree which is used to represent all strings of the language. ये एक ऐसा ट्री होता है जिसके अंदर आप सारे स्ट्रिंग्स को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। पिछले वाले में क्या था, पिछले वाले में आप ये सारे स्ट्रिंग्स तो नहीं ना शो करा रहे थे, करा रहे थे, बट आप क्या कर रहे थे कि जो सेम सेम आ रहे हैं उसको आपने सिर्फ एक ही बार जो है वो बता दिया कि ये बी बी चलता आ रहा है स्टार्ट से, ठीक है। लेकिन यहाँ पे वो टोटल फ्री लैंग्वेज में ये कह रहा है, tree language, sorry free language नहीं, ट्री लैंग्वेज में वो क्या कह रहा है कि इसमें तमाम स्ट्रिंग्स को आपने लैंग्वेज की को रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। तो अब ये आपको दे दिया उसने ग्रामर, ठीक है। एस किसको कह रहा है, B, capital B small B, और ये साइन जो है ना, ये लाइन छोटी सी, ये और का साइन होता है। अब आपको कहीं पे भी पता चल जाए ना तो आपको पता होना चाहिए कि और है, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है, कह रहा है सिर्फ आपने इस दी हुई लैंग्वेज को ट्री में कन्वर्ट करना है। तो ट्री बनाना तो इसका बहुत ईजी है, ठीक है। क्या करना है आपने, एस किसको इम्प्लाई कर रहा है, एस कर रहा है कैपिटल बी स्मॉल बी, ये देखें कैपिटल बी स्मॉल बी, फिर किसको कर रहा है ए एक्स को, ये देखें ए एक्स, फिर किसको कर रहा है बी डबल एक्स, तो मैंने लिख दिया बी डबल एक्स, ठीक है। एस इन तीन चीज़ों को कर रहा था। फिर आगे देखें आप, ये जो ए एक्स है, ठीक है, ये ए एक्स, क्योंकि ये एक्स की वैल्यू है स्मॉल बी ए और ए, तो हम क्या करेंगे, एक्स वाली वैल्यू देखेंगे, ठीक है। ए एक्स किसको कर रहा है, ए एक्स कर रहा है ए को, ठीक है, डबल ए को कर रहा है। ए एक्स किसको कर रहा है, डबल ए को, क्योंकि ये देखें ये ए है और ये भी ए है, ठीक है, ए और ए, तो मैंने लगा दिया ए और ए, ठीक है। तो बेसिकली ये ये ए तो यहाँ से नीचे वही आ गया और बी ए हमारे पास पड़ा हुआ था, वो मैंने इसके साथ लगा दिया, तो क्या बन गया ए बी ए। फिर देखें ये ए तो मेरे पास ऊपर वैसे ही पड़ा हुआ था, मैं नीचे ले आई हूँ, और एक ए मैंने ये वाला लगा दिया तो ये डबल ए बन गया। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, सबसे पहली को हमने ए वन का नाम दे दिया, पहला रूल, फिर ये दूसरा रूल और फिर ये तीसरा रूल।
इस तरह से आपने टोटल ट्री लैंग्वेज जो है वो डेरिवेट करना है। अगर आपको इस दूसरे स्टेप की समझ नहीं आई ना, ये वाले की, तो आप सबसे पहले देखें कि एक्स की वैल्यू कहाँ से हमने ड्राइव करनी है। ये देखें एक्स की वैल्यू ए है हमारे पास यहाँ पे, तो आपने ए एक्स से दो चीज़ें निकालनी है क्योंकि हमारे पास ये दो चीज़ें पड़ी हुई हैं। सबसे पहले तो आपने क्यों क्या करना है, ये ए इसके साथ ऑलरेडी पड़ा हुआ है, ठीक है, ए इसके साथ ऑलरेडी पड़ा हुआ है, ठीक, जबकि हमारे पास वैल्यू है सिर्फ एक्स की, ठीक है, ये वाली। तो हमने क्या किया, एक्स से दो चीज़ें निकाली क्योंकि हमारे पास ये दो वैल्यू पड़ी हुई है। ये वाला ए हमने यहाँ पे भी लगा दिया और यहाँ पे भी लगा दिया क्योंकि ये दोनों तरफ दोनों साइड्स पे आएगा। फिर हमने ये वाली वैल्यू पुट कर दी बी ए, ये देखें बी ए और ये ए वाला ऊपर नीचे से आ, ऊपर से नीचे आ गया। फिर हमने क्या किया, ये ए ऑलरेडी पड़ा हुआ है और ये वाला ए पुट कर दिया, तो इस तरह से हमारा ये वाला टोटल ट्री लैंग्वेज जो है वो कंप्लीट हो गई। फिर हमने क्या करना है, वो हमने ड्राइव की थी सिर्फ एक्स की वैल्यू के लिए। अब हमें पता है ये वाली एग्जांपल ये पीछे वाली ही है क्योंकि यहाँ पे स्पेस नहीं थी तो मैंने यहाँ इसकी वैल्यू के लिए यहाँ पे स्पेस नहीं थी तो मैंने इसी को कॉपी करके आगे पेस्ट किया स्लाइड पे और फिर उसी डायग्राम को आगे ड्राइव किया। देखें अब हमने इतना सॉल्व कर लिया है पीछे वाले में, ठीक है, इतना, क्योंकि हमें पता है कि हमारे पास एक्स तो यहाँ पे भी है दोनों। मैं कह रही थी ना कि एक्स की वैल्यू है हमारे पास, तो अगर इस एक्स की जगह हम वैल्यू पुट करके ये बनाते हैं तो यहाँ पर भी तो दो एक्स पड़े हुए हैं ना, वो क्यों नहीं हम सॉल्व कर रहे। तो इसलिए हमने इसको भी सॉल्व करना है, इस एक्स को अलग से और इस एक्स को अलग से। तो जब मैं इस एक्स की जगह वैल्यू लूँगी तो ये वाला बी, सॉरी, जब आप ये दो एक्स की वैल्यू, इस एक्स के भी आप दो चीज़ें निकाल लें, ठीक है, ये दो लाइंस मैंने ड्रा की, इस एक्स से भी आप दो लाइंस ड्रा कर लें, एक ये ड्रा की मैंने, एक ये ड्रा की, क्यों? क्योंकि हमारे पास एक्स की दो वैल्यू पड़ी है, एक बी और ए, एक बी ए और दूसरा ए, ठीक हो गया। तो मैंने ये चार बनी, अब इन चारों के साथ ये वाला बी तो मस्ट आना ही आना है, तो मैंने चारों के लिए ये वाला बी अलग अलग से लगा दी क्योंकि ये हमारे पास ऑलरेडी बड़ा हुआ है। अब हमने इस एक्स और इस एक्स की वैल्यू पुट करनी है, तो मैं क्या करूँगी, एक दफ़ा मैंने बी ए पुट कर दिया, ठीक है, बी ए बी ए, ठीक है, सबके साथ आप क्या करें, बी ए पुट कर दें, क्योंकि पहले मैं ले रही हूँ बी ए की वैल्यू, ठीक हो गया। पहले मैंने पुट किया चारों की जगह बी ए, और एक एक बी तो हमारे पास पहले ही ऊपर पड़ा हुआ था, वो हमने नीचे लगा लिया। नहीं, बल्कि आपने चारों की जगह बी ए नहीं पुट करना, आपने पहले क्या करना है, बी ए पुट किया, ये देखें ये मैंने बी ए पुट किया, ये वाला बी ऐसे ही नीचे आ गया और ये वाला एक एक्स ऐसे ही नीचे आ गया, ठीक है। फिर यहाँ पे मैंने पुट करना है ए, ये मैंने ए एक्स पुट कर दिया क्योंकि ये एक बी और एक्स जो है वो तो लाजमी नीचे वैसे ही आएगा।
ठीक है। फिर मैंने ये वाला भी नीचे आ गया तो ये वाली वैल्यू बन गई। अब दूसरी तरफ देखें, जब हम इस एक्स की वैल्यू पुट करेंगे तो ये भी एक्स तो लाजमी साथ नीचे आएगा ना इन दोनों में, तो एक बी एक्स और ये बी एक्स ये तो ऊपर से ही आ गए। अब दूसरी एक्स की जब हमने वैल्यू पुट की, एक बार की बी ए और दूसरी बार की ए, ये देखें एक बार की बी ए दूसरी बार की ए, तो इस तरह से ये वाली भी हमारी कंप्लीट हो गई। मैंने अलग अलग से कलर इनको इसलिए दिए ताकि आपको समझ आए। ये इस एस में से ये तीन चीज़ें निकली, फिर इस ए एक्स में से ये दो चीज़ें निकली, फिर इस बी डबल एक्स में से ये चार चीज़ें निकली। अब इन चार चीज़ों में अगर आप देखें तो सब में एक्स पड़ा हुआ है, एक्स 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 एक्स। अब आपको पता है कि एक्स की वैल्यू तो आपके पास पड़ी हुई है, बी ए और ए। जब तक ये एक्स ख़त्म नहीं होगा हमारा क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। तो आपने क्या करना है, फिर इनसे दो दो लाइंस ड्रॉ करनी है क्योंकि ये हमारे पास दो वैल्यू हैं। फिर कि एक दो, इसमें से भी दो ड्रा की, इसमें से भी दो ड्रा की, इसमें से भी दो ड्रा की। फिर हम इनकी वैल्यूज़ पुट करते जाएंगे, एक बार बी ए और एक बार ए। ये देखें, ये मैंने पुट कर दी बी ए और ऊपर वाले डबल बी और ए ऐसे ही आ गए, ये डबल बी और ए ऊपर वाले ही आ गए और ये बी ए मैंने वैल्यू पुट कर दी। फिर देखें ये डबल बी और ए ऊपर वाले ही आ गए और दूसरी दफ़ा मैंने ये एक ए वैल्यू पुट की है ए। तो इस तरह से आपने सारे सॉल्व कर लेने हैं सारे, ठीक है। उनको फिर आप रूल्स का नाम दे दें, one two three four five six seven, इस तरह से आपने इसको रूल्स का नाम देकर इस तरह से ये ट्री बनाते हैं हम, टोटल ट्री लैंग्वेज। ठीक हो गया। अगर आपको यहाँ पे नहीं समझ आई कि टोटल ट्री लैंग्वेज हम किस तरह से ड्रा करते हैं, सबसे पहले ग्रामर मिलती है, उसकी डेरिवेशन करते हैं, डेरिवेशन से हम ट्री बनाते हैं। ट्री का मतलब होता है कि जितने भी स्ट्रिंग्स हमारे बने हैं उनको हमने शो कराना है ट्री के अंदर। जबकि हम बीजीएस ग्रामर में ऐसा नहीं था, उसमें हम ट्री पे शो ज़रूर करवाते थे लेकिन एक बार, लेकिन यहाँ पे वो कह रहा है एक एक स्ट्रिंग को आपने शो कराना है, इसलिए हमारे पास ये इतनी बड़ी डायग्राम बन रही है। आपको नहीं समझ आई, आप इसको वहाँ पर स्टॉप करें, फिर से रिवाइज़ कर लें पीछे से कि मैंने इस ट्री को किस तरह समझाया है, ठीक है। आपको इंशाल्लाह समझ आ जाएगी। फिर एक ये लास्ट हमारा टॉपिक है, इसमें तीन टॉपिक कवर करने थे, एक एम्बिजियस ग्रामर का, दूसरा टोटल ट्री लैंग्वेज का और तीसरा पॉलिश नोटेशन का। फिर हमारा 33 और 34 लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा। देखिए पॉलिश नोटेशन का क्या मतलब है, यहाँ पे ये जो ट्रिपल ओ है इसका मतलब है ऑपरेटर, ऑपरेंड, ऑपरेंड, ठीक है। ऑपरेटर किसको कहते हैं, ये जो हम कहते हैं प्लस माइनस, ये हमारे जितने भी साइंस होते हैं मैथमेटिकल वो हमारे ऑपरेटर होते हैं। और ऑपरेंड ऑपरेंड जो हम तीन चार पाँच छः सात जो भी ऐड करना हो उसको। तो अब हम चलते हैं नोट्स नाइन्टी हमारे लेक्चर नंबर 34 पे और पेज नंबर 94 है बुक पे। ये चले गए हम नोट्स पे, ठीक है। यह है पॉलिश पॉलिश नोटेशन का हमारा टॉपिक। सबसे पहले हमने देखना है कि ये हमें एक ट्री बना हुआ मिलेगा, ठीक है। ये समझ लें कि आपको दो क्वेश्चन मिले हैं, ठीक है। ये ट्री बना हुआ मिलेगा, उसको हमने पॉलिश नोटेशन में कन्वर्ट करना है। तो हम कन्वर्ट किस तरह से करते हैं, सबसे पहले आपने क्या करना है, ये जो एस एस है ना, एस का मतलब होता है ना स्टार्ट है, इनको एलिमिनेट करना है बस हमने।
ठीक है, तो हम क्या करेंगे, नीचे देखें इसका सोल्यूशन, इसको अर्थमेटिक एक्सप्रेशन में करना है। ठीक है, मैं थोड़ा सा छोटा कर लूँ ताकि आपको ऊपर वाला भी नज़र आए और नीचे वाला भी। ये देखें, अब ये देखिए यहाँ पे एस था, यहाँ पे भी एस था, दोनों क्वेश्चन साथ साथ देखते जाएं। एज इट इज़ आ गया एस और एस, क्योंकि ये हम एलिमिनेट नहीं कर सकते, ख़त्म नहीं कर सकते, क्योंकि इसी से तो स्टार्ट होता है, स्टार्ट हेयर। दूसरा देखें, ये दोनों एस थे, यहाँ पे भी दोनों एस थे, तो यहाँ पे ये सारे एस ख़त्म हो गए, इनको हमने एलिमिनेट कर दिया। यहाँ पर भी देखें दोनों एस ख़त्म हो गए, सिर्फ ये स्टैरिक, स्टैरिक का मतलब होता है इसमें मल्टीप्लाई का साइन, सिर्फ ये मल्टीप्लाई का साइन लगाया, इसमें पॉजिटिव था तो इसमें हमने ये पॉजिटिव एज इट इज़ लगा दिया। फिर देखें, फिर क्या था हमारे पास, थ्री, थ्री हमने एज इट इज़ लगा दिया, ये हमारा ऑपरेंड है। फिर क्या है, इस प्लस से आगे ये तीन एस थे, ये तीनों हमने ख़त्म कर दिए। ठीक है, ये तीनों एस हमने क्या किए, ख़त्म कर दिए, और प्लस से सीधा मल्टीप्लाई के साइन पे आ गया। देखें प्लस से सीधा मल्टीप्लाई के साइन पे आ गया, और एंड पे हमारे पास क्या थे, फोर और फाइव, तो हमने लिख दिए फोर और फाइव। कहने का मतलब है कि सारे एस हमने ख़त्म कर देने हैं और जो चीज़ें हमारे पास बची हैं उनको एक दूसरे के साथ जोड़ देना है। अब इधर देखें, यहाँ तक आ गया था, अब इस स्टार से आगे इस तरफ तो एस की फॉर्म सारी निकल रही हैं और इस तरफ निकल रहा है फाइव। ये हमने जब एस ख़त्म कर दिया तो ये मल्टीप्लाई के साथ डायरेक्ट आ जाएगा फाइव, तो हमने लिख दिया मल्टीप्लाई के साथ डायरेक्ट फाइव। अब ये तीनों एस जब हम ख़त्म करेंगे, तीनों एस, तो हमारे इस मल्टीप्लाई के साथ डायरेक्ट पॉजिटिव के साथ आ जाएगा। देखिए मल्टीप्लाई के साथ डायरेक्ट पॉजिटिव। एंड पे हमारे पास क्या आते हैं, थ्री और फोर, तो हम पॉजिटिव से आगे थ्री और फोर निकाल देंगे क्योंकि ये पॉजिटिव से ही आगे निकल रहे हैं। ठीक हो गया। इस तरह से हमने पॉलिश नोटेशन के अंदर अर्थमेटिक एक्सप्रेशन में इसको कन्वर्ट करना होता है। दूसरी चीज़ आप देखें यहाँ पे, उसने उन्होंने कहा है कि here most of the S are eliminated, कि आपने एस को जो है वो एलिमिनेट कर दिया है। फिर आपने उसने उसने क्या कहा है कि the operators plus and multiply are no longer terminals as these are to be replaced by numbers. उन्होंने कहा है कि ये हमारे, इनको हमने अब रिप्लेस करना है नंबर्स के साथ, तो हम उनको रिप्लेस कर लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास देखें, फिर मैं इसको और थोड़ा सा छोटा कर लूँ ताकि आपको नज़र आता रहे। देखें सबसे पहले हमारे पास क्या था, प्लस, तो मैंने सबसे पहले प्लस लिख लिया, ये देखें। फिर मेरे पास क्या था, थ्री, मैंने थ्री लिख लिया।
ठीक है, ये देखिए सबसे पहले मेरे पास था प्लस, प्लस लिख लिया, फिर मेरे पास था थ्री, थ्री लिख लिया, फिर मेरे पास था मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई लिख दिया, फिर फोर और फाइव लिख दिया। देखें प्लस थ्री स्टार फोर फाइव, इधर देखें पहले स्टार था, मैंने स्टार लिख दिया, फिर मैंने स्टार से आगे क्या था प्लस, प्लस लिख दिया, फिर क्या प्लस के आगे क्या थ्री फोर फाइव। ये साइड वाली चीज़ें जो होती हैं ना नीचे, ये हमारी एंड पे आती हैं। जगह जब अगर इनमें से आगे दो चीज़ें ना निकल रही हो ना तो ये हमारी एंड पे आती हैं। तो हमने क्या किया, स्टार प्लस थ्री फोर फाइव, ये देखें स्टार प्लस थ्री फोर फाइव। हमने इस तरह से ट्री बनाने के बाद इनको हमने रिप्लेस करना होता है नंबर्स के लिए। तो हमने ये रिप्लेस कर लिया। अब हम इसको सॉल्व करते हैं, कैसे सॉल्व करते हैं अब आप देखें। सबसे पहले आपने देखना है कि कौन सी दो चीज़ें मल्टीप्लाई हो रही हैं। पहले सबसे आप देखें, पहले इसको सॉल्व करें फिर इसको सॉल्व करना है। देखें plus as it is three star four, ठीक है, और फोर और फाइव क्योंकि दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, यहाँ पे कोई भी साइन नहीं है, जबकि उससे पहले हमारे पास स्टार का साइन है यानी मल्टीप्लाई, तो ये दोनों भी मल्टीप्लाई होंगे। चार पाँच बीस होता है, मैंने बीस लगा दिया, आगे प्लस थ्री वही वाला आ गया प्लस थ्री। अब आपको पता है कि हमारे पास प्लस का ऑपरेंड है और यहाँ पे कोई भी ऑपरेंड नहीं है, तो हमने यहाँ पे भी इसको प्लस ही करना है। बीस और तीन कितने हो गए, तेईस, वो हमने लगा दिया। दूसरे को भी इसी तरह से सॉल्व करना है। सबसे पहले क्या करना है, आपने थ्री और फोर के दरमियान में कोई भी ऑपरेंड नहीं है, तो आपने क्या करना है, थ्री और फोर को जमा करना है, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे पहले जमा का साइन है, ठीक है, बाद में ये स्टार का है। तो चार और तीन कितने हो गए, सात, सात ऐसे लिख दिया, ठीक है, आगे पाँच ऐसे, ये वाला जो था पाँच लिख दिया, और हमारे पास ऑपरेंड कौन सा बच गया, स्टार का, क्योंकि प्लस तो हमने अप्लाई कर लिया स्टार का। अब सात और पाँच को दोनों को मल्टीप्लाई करते तो कितने होते हैं, थर्टी फाइव। तो कहने का मतलब ये है कि ये एक इनफिक्स, इनफिक्स अर्थमेटिक एक्सप्रेशन बन गया है हमारा। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे हमारे पास चीज़ें थी वैसे वैसे हमने इनको अप्लाई कर दिया। अब हम देखें, स्टार्ट लिया आपने, आपने स्टार्ट से फिर, फिर सबसे पहले आपने क्या लिया, स्टार, फिर लिया आपने प्लस, ठीक है, फिर लिया आपने स्टार, फिर लिया प्लस, और फिर क्या लिया, अच्छा ये एक और अलग से एग्जाम्पल है, सॉरी ये नहीं करना, हमारा क्वेश्चन यहाँ तक कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब मैं फिर से आपको बता दूं कि जब आपको कोई क्वेश्चन दिया हुआ होगा, सबसे पहले आपने पॉलिश नोटेशन के अंदर अगर आपको कोई क्वेश्चन दिया होगा, सबसे पहले आपने उसके एस एलिमिनेट करने हैं। एस एलिमिनेट करके आपके पास सिर्फ साइंस आ जाएंगे, यानी ऑपरेंड, ऑपरेंड और ऑपरेटर्स आ जाएंगे, यानी कि, अ, जमा, अ, और मल्टीप्लाई प्लस, अ, और ऑपरेंड यानी थ्री फोर फाइव जो भी आपके पास होंगे वो आ जाएंगे। फिर उनको आपने इस तरीके से सॉल्व करना है लिख के, जैसे जैसे बने वैसे वैसे लिख लें और उनको सॉल्व कर लें। तो सॉल्व करने के बाद आप बस ये बता दें कि ये एक अर्थमेटिक एक्सप्रेशन हमारा बन गया है। इसी तरह से आप ये वाली एग्जांपल की खुद से प्रैक्टिस करें, ठीक है। ये वाली एग्जांपल दी हुई है, फिर उसको उसके उसके अंदर क्योंकि एस नहीं है, ये देखें इसके अंदर एस नहीं है, उन्होंने खुद ही एलिमिनेट करके आपको दे दिया सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए। तो आप क्या करें, एज इट इज़ उसको लिख लें, लिखने के बाद उसको सॉल्व कर लें, तो ये यहाँ पे आपका उसका सोल्यूशन आ जाएगा। सॉल्व कैसे करना है, ये देखें यहाँ पे थ्री और फोर को पहले आपने सॉल्व करना है। थ्री और फोर के दरमियान कोई भी साइन नहीं है, यहाँ पे है प्लस का साइन, तो आप पहले प्लस का साइन यहाँ पे अप्लाई करके इसको जमा कर लें। तीन और चार कितने होते हैं, ठीक है, तो उसको सॉल्व किया आपने जब सात होते हैं ना, तो देखिए सात लिख लिया यहाँ पे। फिर उसके बाद आपने पाँच और छः ऐसे लिख लिया, ये देखिए पाँच और छः ऐसे लिख लिया। फिर उसके बाद आपके पास है मल्टीप्लाई यहाँ पे साइन, तो आपने तीन और सात को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, सात तीन इक्कीस होता है तो वो इक्कीस लग गया। उसके बाद आपके पास क्या है, प्लस का साइन बच जाता है। प्लस के साइन के साथ आपने क्या करना है, इक्कीस और पाँच को जमा कर देना है, तो वो छब्बीस बन गया। फिर छब्बीस और ये छः वही वाला यहाँ पे आ गया। अब छब्बीस और छः के दरमियान कौन सा साइन बचा है, स्टाइलिक यानी मल्टीप्लाई का, तो इसको मल्टीप्लाई करोगे तो वन फिफ्टी सिक्स। तो इस तरह से आपने करना है, आपको डिफरेंट क्वेश्चंस आएंगे। ये देखें बीजीएस ग्रामर जो है सी एफ जी, ये भी मैं आपको करवा चुकी हूँ, ठीक है। यहाँ पे हमारा ये जो लेक्चर है ख़त्म होता है। अब ये 33 और 34 लेक्चर यही वाला मैंने आपको करवाया था वहाँ पे, अगर आप देखें तो 33 और 34 लेक्चर हमारा यहाँ पे ख़त्म होता है, लेकिन सिर्फ यहाँ पे इस पे एक टॉपिक रहता है रेगुलर ग्रामर का। तो रेगुलर ग्रामर का टॉपिक, क्योंकि मैंने आपको ग्रामर के बारे में सब कुछ बताया हुआ है पीछे, लेकिन फिर भी जो हमारा 35 लेक्चर होगा उसमें मैं थोड़ा सा स्टार्ट में आपको बता दूंगी कि ये रेगुलर ग्रामर क्या है और उसको हम इसको सॉल्व कैसे करते हैं। Thanks for watching this video, please like share and subscribe. और मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट कर रही हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, प्लीज़ रिक्वेस्टेड।